गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स वेलकम टू टी एसन दा स्कूल तोडे वी विल रीड इंग्लिश ग्रेमर चैप्टर थर्ड वोवल्स एंड कॉंसोनेंट्स स्टूडेंट्स आप लोग जानते हैं वोवल्स आपने केजी सेक्शन में भी देखे हैं वोवल्स आपको पताए गई थे वोवल्स फाइफ होते हैं आपके पास और रेस्ट ऑफ वर्ड्स जैनकि एल्फाबेट्स जितने भी बचते हैं वो बाकी सभी कॉंसोनेंट के लाते हैं तो इस चैप्टर में हम इनी के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे थोड़ा अच्छे से एक्स्प्रीन किया हुआ है वो आज हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे सो लट्स स्टार्ट वोवल्स आड़ कॉंसोनेंट्स स्टुडेंट्स वोवल्स को हिंदी में बोलते हैं स्वर और कॉंसोनेंट्स इस व्यंजिन आपने पढ़ाओ का स्वर और व्यंजिन के बारे में तो इसमें हम यही रीड करेंगे जो आपने देखें हिंदी में आ, छोटी, इ, बड़ी, उ, छोटा, उ, बड़ा, उ यह सब स्वर है इसी तरीके से इंग्लिश में जो है आपके पास वोवल्च बोलते हैं और विंजिन को अभी एक पर रिवाइज कर लेते हैं और इसको थोड़ा टिटेल में देख लेते हैं कि जो वोवल्च है हाद मेनी वोवल्च? वोवल्स हाँ 5 5 वोवल्स होते हैं न A, E, I, O and U यह 5 जो होती है मतलब इन से श्पहले उने sound आता है A का E का, I का, O का और U का तो अगर इनकी sound आती है तो वोवल है जैसे example आपके पस दे रखे हैं फर्स दे रखा पैन पैन में आवाज किसकी आ रही है किसकी sound आ रही है A की, pen A, pair next is jam man, when, fan A की आ रही है न साथ में तो A की sound है next E की sound के लिए आपको example दे हो है pen, ten, egg hen, den next I की sound के लिए आपको words दे रखे है pin, tin, bin, fin, pit O example है caught, dot, hot, pot, box U U के लिए run A की ही आ रही है इसमें भी थोड़े run, bus, tub, mug, pub थोड़ा जल्दी से आ जाती है तो यह five है जहां पर भी इनकी sound आती है वो वल्स कहलाते हैं वो A, E, I, O, U है यह five आपके पास है rest of words जो भी दे रखे हैं जिससे आपके पास आपको बताया भी गया है letters other than A, E, I, O and U in the alphabet are called consonants इनके अलावा जो भी alphabet होते हैं वो सब क्या कहलाते हैं consonants कहलाते है consonants are 21 in number consonants कितने होते हैं numbers में 21 देखे, total alphabet कितने होते हैं total alphabet होते हैं हमारे पास 26 आपको पता है ना इंग्लिश में alphabet 26 होते हैं तो इनमें five तो हो गए और जो बाकी के बचे 21 numbers है वो 21 alphabets हैं वो होते हैं consonants तो consonants के भी आपके पास list दी हुई है इसमें इसमें A तो वोवल है तो B, C, D, E भी वोवल है तो E भी नहीं आएगा इसमें F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, U, R, S, T, V, W, X, Y, and last is Z यह सभी consonants है Here are some words begin with consonants अब consonants से स्टार्ट होने वाले कुछ आपको एक्जम्पल्स दीए गए हैं देख लेते हैं उन्हें भी फर्स देरा का है फ्रॉग, फ्लार, बाल, मैंगो, डग देखें स्टार्टिंग इनकी किससे है F से है, B से है, M से है, D से तो यह सभी हमने देखें नहीं इस consonants हैं नेक्स में बैग, लाइन, मंकी, होर्स, जोकर तो जैसे बैग है का B, लाइन, का L, मंकी का M, होर्स का H, जोकर का J नेक्स्ट, रोज, शेप, नेस्ट, पैरिट, ट्वीन तो इनमें भी R, S, N, P, Q यह सभी consonants है इनकी जो फर्स लेटर बताए हुए हमें बिगिनिंग बर्ड्स जो दे रखें हमें बिगिनिंग लेटर्स हैं, वो consonants हैं नेक्स्ट आपको एक्जम्पल दिये हुए ट्री, वास, वाच, एक्समस, ट्री, याज तो ट्री का T, वास का V, वाच का W, एक्समस का X, और याज का Y यह सभी भी consonants में आते हैं तो students इस chapter में आपके बस इतना ही है कि आपको पता है कि alphabets जो है 26 है नमबर्स में और तू काइंट्स होते हैं इनके वोवल and consonants वन, वो फॉस्स जो है वोवल वो कितने हैं नमबर्स में फाइफ है, कौन-कौन से A, E, I, O, U और जो consonants है वो इन नमबर्स 21 है, आपको यह यलो लाइनिंग में जो दिखा रखे हैं यह सारे consonants है तो आप इनको घर पे प्रेक्टिस कीजिएगा जितना प्रेक्टिस करेंगे उतना ही अच्छे से आपको समझ में आएगा, यही आपका चैप्टर है आपके चैप्टर के बाद अब है बैक एक्सेसाइज तो बैक एक्सेसाइज में कोश्चेन फर्स्ट है आपका इंग्लिश अल्फाबेट है इंग्लिश अल्फाबेट में कितने तरह के लैटर होते हैं अभी हमने रीड के स्टार्टिंग में ही स्टेप रखे यह तू काइंट्स होते हैं वोवल एंड कॉंस तो option A is right answer तो A पे टिक कर लेंगे हम second है हमारे पास question number second है consonants are dash in numbers consonants कितने होते हैं numbers में A 20, B 21, C 22 तो हमें B 21 पे टिक करना है ओके students अब आपके पास question B है look at this set of alphabet color all the vowels pink and the consonants blue students यह आपको खुद को करने के लिए दिया गया self करके देखेंगे आप लोग क्योंकि आप इस chapter को read करेंगे बहुत अच्छे से तो आप समझेंगे कि कौन से vowelsals होते हैं और कौन से consonants होते हैं इसमें आपको पूरे alphabets दिये हुए a to z आपको दे रखे हैं इनमें से आपको जो vowels हैं अभी हमने इस chapter में read किये थे vowel और consonant अलग से तो जो vowels हैं उनको हमें pink color से कर देना है और जो consonants हैं उनको हमें blue color से mark कर लेना है चाहे तो आप circle बना के underline करके जिस तरीके से भी आपको convenient लगे easy लगे उसमें में आप कर लेंगे यह आपको खुद को करना है as a homework आपका दिया जा रहा है next video में आपको बता दिया जाएगा बट पहले आप खुद करके देखने की try करेंगे next question number c है आपका look at these pictures and complete their names by filling the correct vogels इनमें हमें vogels को fill करना है तो first pic हमें दिखा रखी है जैसे swan की और इसमें space दिया हुआ है first वाले में तो हमें इसमें a fill करना है second वाले में हमें engine की picture show की हुई है तो उसमें हमें first में तो e करना है fill then n and g हमें already दिया हुआ है उसके बाद में i fill करना है N दिया हुआ है E फिल करना है तो सेकंड वाले में E, I, E ये तीन फिलप्स में आएंगे फर्स में E, सेकंड में I और थर्ड में E थर्ड वाला है हमारे जो पिक्चर शो की हुई है उसे शूस की की हुई है तो शूस में S, H हमें दिया हुआ है हमें O A एंड E जो ब्लेंग दो दिया है उसे फिल करना है S अलरेड़ी लिखा हुआ है फूर्थ हमारे पास है उनियन जैसे कि पिक्चर में दिखाई भी दे रहा है उनियन के में फर्स में हमें ब्लेंग दिया हुआ है हमें O fill करना है, N हमारे पास already है, next हमारे पास दो fill up करने हैं हमें, तो उनमें हमें I and O fill करना है, and last में N इसमें already mentioned है, तो fourth वाले में भी हमें O, I, O fill करना है, D, the words begin, sorry, the words given below have vowels in them, इनमें vowels दिये हो हैं, spellings दिये हैं, कुछ हमें उनकी vowels भी हैं साथ में, तो हमें pick out all vowels and write in the given box, तो हमें इनमें से वोवल्स को pick करना है, उनमें से select करना है, उनमें से उठाना है, और उनको जो जो blank वाले boxes हैं, उनमें fill करना है, जैसे first वाली spelling हमें दिये हुए, ink pot, ink pot में इसी spelling के according हुए हमें देखना है कि इसमें कौन-कौन से वोवल्स हैं, जो वोवल्स हमें मिलेंगे, हमें उसमें fill कर देना है, जो उसके blocks बने हुए, उन blocks में हमें लिख देना है, second spelling umbrella है, umbrella में से हमें वोवल्स निकालने हैं, जो आपको समझ आरे हैं कि ये वोवल्स हैं, तो आपको इसमें लिखना है, third spelling आपके पास peacock है, and fourth is policeman, students ये आपको खुद को fill करने हैं, ताकि आप खुद समझ सकें इस chapter को read करके एक बार, तो आपको as a homework B and D question दिया गया है, students ये chapter आपका इतना ही था, वोवल and consonants का, तो I think आपका ये जो concept था, वो थोड़ा clear हो गया होगा, और अच्छे से करने के लिए आप इस वेपर खुद से बैटके read कीजिएगा, इस वीडियो को देखिएगा, और फिर कोई problem हो, query हो, तो आप इस उपे, school के number पे आप call करके, पूछ सकते हैं, तो students आप आपकी back exercise को देख लीजेगा, next video में आपको इसकी PDF सेंड कर दी जाएगी, ताकि आप इसको return में भी आप कर सकें, और जो question homework में दिये गए हैं, वो भी उसमें solve कर रहे होए, मिल जाएंगे, ताकि आपको problem ना हो, till then, take care, thank you.